मैं दॉक्टर प्रियम्वर अत्यागी हूँ, कंसल्टेंट एंडोक्रिनोलोजी औन डाइबिटीज आट माक्स हॉस्पितल पटपरगंच आज हम बात करेंगे अबाउट डाइबिटीज औन इट्स असोसियेटेड कॉंप्लिकेशन आपके शरीर के हर भाग को डाइबिटीज अफेक करता है और उन कॉंप्लिकेशन से बचने का उपाय है आपके ब्लड शुगर को कंट्रोल में रखना और रेगिलर चेक अपस में वो कॉंप्लिकेशन को स्क्रीन करना डाइबिटीज रिलेटेड हार्ट डिजीज डाइबिटीज वाले लोगों को जनरल पॉपलेशन की तुलना में चार गुना ज्यादा हार्ट अटाइक और स्टोक आने का रिस्क है यह भी जानना बहुत ज़रूरी है कि डाइबिटीज के काफी लोगों में इस साइलेंट हाइट अटाइक आता है जिसमें आपको कोई सिम्टमस नहीं मिलते हैं क्योंकि जो हाट को सप्लाई करने वाली नर्ब्स हैं जो पेन सेंसेशन carry करती है वो भी diabetes में affect हो सकती है इससे बचने का उपाय क्या है इससे बचने का उपाय है कि अपने blood sugars को control में रखी quit smoking अपने blood pressure और cholesterol की medicines regularly every year ECG करें following which the second most common complication जो आजगल हम ओपिणी practice में देख रहे हैं that is diabetes related kidney complications diabetes में kidney involvement बहुत common है 20 साल की diabetes की duration के बाद almost 60 to 70% लोगों को कुछ हद तक kidney का involvement होता है इसके लिए आपको हर साल अपना serum creatinine और urine protein examination कराना चाहिए अच्छी बात ये है कि आजकल हमारे पास diabetes के management में ऐसी बहुत सारी दवायां available है जो आपको diabetes related heart और kidney complications से बचाती है now let us talk about the foot problems in diabetes diabetes can decrease blood flow to the foot and it also affects the nerves which carry sensation so after a long duration of diabetes whether your blood sugar is controlled or not especially in people with poor control the loss of sensation can make you more prone to develop foot ulcers इसके लिए अपने पैर की देखबाल कैसे करें सुबह शाम अपने पैर को गुनगने पानी से साफ करें पैर को dry करें उंगलियों की बीच की जगा को अच्छे से सुखाएं उसमें moisturizer लगाएं हमेशा कपड़े के जूते पहने जो आगे से round या square हो pointed toe वाले जूते नहीं पहने और सर्दियों के मौसम में अंगीथी या heater के सामने पैर नहीं सेके अगर आपको एक बार foot ulcer हुआ है तो अगले दो साल में आपको repeat foot ulcer होने का chance up to 50% है जो की proper foot care से बचाव हो सकता है अब हम बात करेंगे diabetes का effect on mental health diabetes तिफ आपको ही नहीं आपके परिवार को भी effect करती है making a huge change in your lifestyle आपके खाने पीने में पूरी तरीके से परिवर्तन हो जाना regular check-ups, doctor visits, diabetes related complications का खर्च यह आप पर ही नहीं आपके परिवार पर भी बहुत ज्यादा pressure डाल सकती है अपने आपको और आपकी family को आप सही तरीके से manage करकर diabetes early stage में screening करके और complications को prevent करकर अपना जीवन एक बहुतर तरीके से जी सकते हैं on on subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest healthcare updates